अरे मम्मी, क्या दिन भर अपनी ही बीमारी का बहाने लेकर बैठी हो? बेटा, मेरे पैरों में बहुत दर्द हो रहे हैं, मेरे घुटनों का ऑपरेशन कराने के लिए डॉक्टर ने बोला है, लेकिन तुम मेरी बात सुन सुन ही नहीं रहे हो कि मेरा ऑपरेशन करा दो, नहीं तो मैं घुटनों से चल नहीं पाऊँगी और जब मैं चल फिर नहीं पाऊँगी तो कितनी मुश्किलें होगी ये तो तुम जानते हो। अपना काम खुद का मैं कैसे कर पाऊँगी? सरला अपने छोटे बेटे से विनती करती हैं कि उसका घुटने का घुटना खराब हो चुका है और उसका ऑपरेशन करा दो बेटा, लेकिन बेटा सुनने को तैयार नहीं होता है। बहू आकर चिल्लाती है और बोलती है, माँ जी, माँ कोई हम ही आपके बेटे बहू नहीं हैं, आपके और भी तीन बहू बेटे हैं, आप उन लोगों से क्यों नहीं बोल रही हो? तब सरला जी बोलती हैं कि अच्छा बहू, बड़े वाले बेटे को फ़ोन लगाओ। बड़े वाले बेटे के पास फ़ोन जाता है तो सरला बोलती है कि बेटा, मेरे पैरों का ऑपरेशन करना है, प्लीज़ तुम करा देते तो बहुत ठीक रहता, मैं तुम्हारे पास टिकट करा दो चली आऊँगी क्योंकि मैं बहुत परेशान हूँ। बड़ा वाला बेटा माँ को झाड़ते हुए बोलता है, माँ तुम्हारे पास और कोई काम नहीं रहता है, तुम्हें ये कोई ये कभी भी समझ में नहीं आता है कि तुम्हारे बेटे कब खा रहे हैं, कब पी रहे हैं, कैसे रहते हैं, इसके लिए तुम कभी फ़ोन नहीं करती हो और जब फ़ोन करती हो तो कोई ना कोई डिमांड करती हो। इतना कहने के बाद चिल्लाते हुए बेटा फ़ोन रख देता है। तब माँ जी दूसरे वाले बेटे के पास फ़ोन लगवाती हैं और दूसरे वाले बेटे के पास फ़ोन करती हैं और कुछ काम तब दूसरा वाला बेटा से सरला जी बोलती हैं कि बेटा मेरे घुटनों का ऑपरेशन करवाना है, करवा दो। बेटा मेरा जो घुटना है काफ़ी ख़राब हो चुका है, उसका ऑपरेशन कराना काफ़ी ज़रूरी है। तीसरा बेटा और चौथा बेटा भी यही झाड़ते हुए माँ को डांट देते हैं। तब सरला जी अपने सबसे छोटे वाले बेटे जिसके पास रहती हैं उससे बोलती हैं कि बेटा मेरा पेंशन तो है ना, उसी से तुम मेरा ऑपरेशन करा दो। तब बेटा बोलता है कि माँ टेंशन तो बहुत है, हम उस हिसाब से अपना खर्च भी चलाते हैं और आपके खाने पीने का और रहने का भी सारा इंतज़ाम करते हैं, उतना पेंशन में तुम्हारा ही खर्चा उठ जाए वही ज़्यादा है और तो और कोई आपका करता नहीं है। इतना सुनने के बाद सरला जी अपने दरवाजे के बाहर चौखट पर जाकर बैठ जाती हैं। बेटा उनको पेंशन का भी हिसाब दे देता है और बैठ के अपने पति को याद करने लगती हैं और जब मेरा याद करके रोने लगती हैं कि जब मेरा पति ज़िंदा था तो मुझे एक भी चीज़ की कमी नहीं होने देता था, मुझे रानी की तरह बना कर रखता था, लेकिन आज मेरे बेटे और बहू मुझे एक पैसा के लिए मोहताज कर देते देते हैं और मुझे मोहताज कर दिया है। मुझे ऑपरेशन कराना है लेकिन मेरे बेटे और मेरा बहू ऑपरेशन नहीं करा रहे हैं। मैं जब और भी बूढ़ी हो जाऊँगी तो क्या इन लोगों के सहारे मैं कैसे अपना दिन गुजार पाऊँगी? ऐसे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। सरला जी सोच रही होती हैं, तभी पड़ोस का एक लड़का आता है और बोलता है कि क्या हुआ दादी, क्यों आप रो रही हो? तब सरला जी बोलती हैं, कुछ नहीं बेटा, मैं ऐसे ही बैठी हूँ और पुरानी कुछ बातें याद आ गई जिससे आँखों से आँसू आ गए। तब लड़का बोलता है कि दादी, आपके पैरों का ऑपरेशन हुआ, होने वाला था, क्या हुआ, नहीं हुआ क्या? तब सरला जी बोलती हैं कि कहाँ बेटा, मैं तो चारों बेटों से बोल बोल कर थक चुकी हूँ, लेकिन कोई मेरी बात नहीं सुनता है, कोई नहीं सुन रहा है मेरी बात। तो लड़का बोलता है सरला जी से कि माँ जी, कैंप भी तो लगा है हॉस्पिटल में, शहर में जाइए और वहाँ पे कैंप लगा है और वहाँ पे आप ऑपरेशन करा सकती हैं। लेकिन सरला जी बोलती हैं, मैं मुझे कौन लेकर जाएगा। लड़का सरला जी को कुछ खाने के लिए देकर चला जाता है और सरला जी की बहू अंदर से आवाज़ आती है कि आइए नाश्ता कर लें, करने के लिए। तभी बहू बोलती है कि माँ जी, अभी मैं नाश्ता नहीं बनाई हूँ। तब सरला जी बोलती है कि आवाज़ क्यों लगाई? तब बहू बोलती है कि मैंने आपको आवाज़ नहीं लगाई और जो बनाया था वह सारा नाश्ता ख़त्म हो चुका है। आप एक काम करो कि आप एक ही बार खाना खा लेना, बनेगा तो। सरला जी यह सुनकर चुप हो जाती हैं और किचन में जाकर देखती हैं। सरला जी को काफ़ी ज़ोरों की भूख लगी होती है। किचन में कुछ नहीं रहता है खाने के लिए। सरला जी को बहुत ज़ोरों की भूख लगी रहती है, लेकिन सरला जी कुछ नहीं बोलती हैं और फिर से अपना पेट दबा के बाहर आकर अपने दरवाजे के पास बैठ जाती हैं। जो लड़का उनको दिया रहता है उसी को अपना खा के और अपने नाश्ते का जुगाड़ कर लेती हैं। सोचती हैं कि बहू ने मुझे नाश्ते के लिए बुलाया था, शायद बहू मुझे उस लड़के के साथ बातें करते हुए देख ली थी, इसीलिए झूठ मूठ का अंदर बुलाई थी। तब सरला जी की बहू आवाज़ लगाती है कि माँ आकर खाना खा लो। तब सरला जी अंदर आकर खाना खाती हैं और अपने कमरे में चली जाती हैं। मालिश का तेल भी ख़त्म हो चुका था। बेटे खेत से लौट के आता है तब सरला जी बोलती हैं कि बेटा, यह मालिश के तेल की शीशी है, यह मालिश का तेल ख़त्म हो चुका है, कहीं मालिश का तेल डॉक्टर ने यही मालिश का तेल मुझे दिया था, इस तेल को तुम मंगा देना या फिर पैसा दे दो, मैं अपने पड़ोस वाले लड़के से मंगा लूँगी। इतना सुनने के बाद सरला जी का बेटा बोलता है, माँ मेरे पास अभी तो पैसे नहीं हैं, मैं नहीं मंगा पाऊँगा। सरला जी कुछ नहीं बोलती हैं और तेल का डिब्बा लेकर अंदर चली जाती हैं। सरला जी की दवाई भी ख़त्म हो जाती है और तेल भी मालिश वाला ख़त्म हो जाता है। सरला जी का पैर का घुटना और भी तेज़ी से दर्द करने लगता है। अब सरला जी के पैरों से चला नहीं जाता था। सरला जी का पैर अब धीरे धीरे जवाब देने लगा था। सरला जी कहीं पर बाथरूम कर देती थी।
इस पर उनकी बहू काफ़ी चिल्लाती थी, लेकिन सरला जी भी क्या करती? उनको रात के अंधेरे में उनका दूर चलना काफ़ी दूभर हो चुका था, क्योंकि बाथरूम थोड़ा दूर पर था और दीवार पकड़ पकड़ के किसी भी तरह सरला जी चलती थी, लेकिन जहाँ बाथरूम था वहाँ तक नहीं पहुँच पाती थी। सरला जी काफ़ी परेशान हो चुकी थी अपने बेटे और बहू के व्यवहार से, लेकिन कर भी क्या सकती थी, कुछ कर भी नहीं सकती थी। सरला जी अपने कमरे में बैठे बैठे सोच रही थी कि मेरे चारों बहू और बेटे का तो यही व्यवहार रहेगा, वो लोग तो ना तो मेरी सेवा करेंगे, ना तो मेरी दवाइयाँ कराएँगे और पेंशन भी सारा रख लेंगे और मैं से, मैं ऐसे ही अपना ज़िंदगी मुझे गुजारना पड़ेगा। तब उन्होंने घर से बाहर निकला और अपनी बेटी को एक फ़ोन करके और अपनी बेटी को बोली कि की थी अपने बहू और बेटे से।
सरला जी काफ़ी परेशान हो चुकी
बहू और बेटे एक भी उनकी बात सुनने को तैयार नहीं थे कि माँ का ऑपरेशन करा दिया जाए। और तो और जब उन लोगों को यह लगा कि माँ ऑपरेशन करने के लिए ही फ़ोन करती है तो बेटा और बहू फ़ोन उठाना भी सरला जी का छोड़ दिया था। तब सरला जी ने तीन, तीनों चारों बेटे और बहू को बुलवाया और यह बात उन्होंने सबके सामने रखी कि मेरा ऑपरेशन तुम लोग मिलकर करा दो, लेकिन बेटे और बहू किसके लिए, इसके लिए तैयार नहीं थे। छोटा बेटा बोला कि भैया भाभी आप लोग माँ को शहर ले जाकर ऑपरेशन करा दो, लेकिन बड़े बेटे और बहू दोनों बोलने लगे, सारा माँ का पेंशन तुम रखो और माँ का खेती बाड़ी तुम संभालो, तुम सारा पैसा रखो और ऑपरेशन हम कराएँ। ऑपरेशन क्यों नहीं करा दे रहे हो? हम लोग नहीं कराएँगे ऑपरेशन माँ का, तुम ही करा क, क, करा दो, हम लोग नहीं कराएँगे। उसके बाद से हालत ऐसी हो गई, जब उन्हें पता चलता था कि माँ बात करने वाली है तो सारे बेटे फ़ोन कट करके रख देते थे, उनमें से कोई भी बात नहीं करता था। सरला जी काफ़ी परेशान रहने लगी थी। सरला जी सोचती कि मैं जब अकेली थी तो इन चारों पांचों बेटों का मैंने अच्छे से ख्याल रखा, इनका जीवन यापन कितनी मैंने कठिनाई से की, हम और उनके बाबूजी मिलकर कितनी कठिनाइयों से इन लोगों को पोसा पाला। लेकिन जब ये चारों आज बड़े हो गए हैं और जब ये चारों बेटे बड़े हो गए हैं तो यह लोग एक माँ का सहारा भी नहीं दे सकते, एक माँ को ये चार मिलके नहीं रख रहे हैं और हम एक माँ होके चारों का इतना ख्याल रखें। जब लड़का पैदा होता है तो घर में बहुत सी खुशियाँ मनाई जाती हैं। सभी लोग यही बोलते हैं कि इसके घर में लड़का पैदा हुआ है और लड़का कितना अपनी माँ का देखभाल करेगा। लेकिन वही लड़का जब बड़ा हो जाता है और जब उसकी शादी हो जाती है तो वही लड़का माँ को पलट के भी देखना पसंद नहीं करता है। सरला जी सारी बातें अपने दिमाग से सोच रही हैं और उनके आंखों से आंसू गिर रहे होते हैं। सरला जी सोचते सोचते ही उनके खून में कुछ ऐसे करंट सा लगा। सरला जी सोचती हैं कि कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि सरला जी अब बाथरूम में भी बैठ नहीं पा रही थी। तभी सरला जी ने एक फ़ैसला लिया और बाहर जाकर अपनी बेटी को फ़ोन करती हैं। सरला जी की एक बेटी भी थी और अपनी बेटी को अपने पास बुलाती हैं। सरला जी अपनी बेटी से बोलती हैं कि बेटी, तुम जल्दी से मेरे पास आ जाओ, तुमसे मुझे बहुत ज़रूरी काम है। सरला जी की बेटी बोलती है कि माँ, क्या काम है? क्या कौन सा ऐसा दिक्कत आ गया जो कि तुम्हारे बेटे और बहू संभाल नहीं पा रहे हैं? क्योंकि सरला जी कभी भी अपने चारों बेटे और बहू का शिकायत अपनी बेटी से नहीं करती थी और ना ही तो कभी उसने किया था। सरला जी बोलती हैं कि बेटा, कोई दिक्कत नहीं है, तुम मेरे पास आ जाओ, मुझे तुम्हें ज़रूरी काम है। सरला जी की बेटी पास में ही रहती थी। सरला जी की बेटी तीन चार घंटे के बाद आ गई। यह देखने के बाद उनकी बहू और भी गुस्सा होने लगी और बोलने लगी, अरे माँ जी, अभी तो गर्मी की छुट्टी नहीं आई है, अभी तो कोई तीज त्यौहार भी नहीं पड़ा है, तो फिर आपने दीदी को क्यों मेरे घर बुला लिया? आपको पता है दीदी आती हैं तो कितना खर्चा बढ़ जाता है, बुलाने की क्या ज़रूरत थी? तब सरला जी बोलती हैं कि क्यों क्यों मैं अपनी बेटी को अपने पास नहीं बुला सकती? सारा चीज़ का हिसाब किताब तुम ही रखोगी। अपनी बेटी को अपने पास मैंने अपनी मर्ज़ी से बुलाया है और तुम्हारी मर्ज़ी से मैं कुछ नहीं करूँगी। मेरा खेत है, मेरा प्रॉपर्टी है, इसीलिए मैंने अपनी बेटी को हक से बुलाया है। यह बर्ताव सरला जी का कुछ बदला बदला बहू को लगने लगा। जब बेटी घर आती है तब सरला जी बोलती हैं कि बेटी आओ, अंदर आओ। माँ क्या बात है, तुम मुझे क्यों बुलाई हो? तब सरला जी बोलती हैं कि बेटी, मैंने तुम्हें इसलिए फ़ोन किया था कि तुमसे मुझे काम है, तुम मेरा पैरों का ऑपरेशन करवा दो। बेटी बोलती है कि ठीक है माँ, करवा दूँगी। बेटी एक भी बार नहीं बोलती है कि माँ तुम्हारा पैसा कहाँ से आएगा, माँ तुम्हारे ऑपरेशन का खर्चा कौन उठाएगा। बे, बेटी आगे पीछे कुछ नहीं सोचती है और बोल देती है कि हाँ माँ, तुम्हारा मैं करवा दूँगी। तब सरला जी बोलती हैं कि तुम मेरे साथ शहर चलो। सरला जी और उसकी उनकी बेटी शहर चली जाती हैं। शहर जाने के बाद सरला जी उससे पहले अपने बैंक जाती हैं और बैंक में जाने के बाद सरला जी मैनेजर से बात करके अपना सारा पेंशन वहाँ से निकाल लेती हैं, क्योंकि उस दिन दो तारीख था और एक और पेंशन एक तारीख को आ चुका था। सरला जी बोलती हैं कि देखो, जब तक मैं बैंक में ना आऊँ और सिग्नेचर ना करूँ तब तक आप यह पैसा किसी को मत दीजिएगा। मेरा अंगूठा भी कोई लगा के लाएगा तो भी आप मेरे को देखे बिना पैसा मत दीजिएगा। बैंक का मैनेजर बोलता है कि ठीक है, जब आप आएंगी तभी यह पैसा निकाल के निकलेगा वरना पैसा नहीं निकलेगा। सरला जी पूरे तीस हज़ार रुपये निकाल के और डॉक्टर के पास जाती हैं। डॉक्टर बोलता है कि आप इतनी लेट क्यों कर दी हैं? आपका घुटने और भी घिसता जा रहा है। आपको क्या परेशानी नहीं होती है? आपको समझ में नहीं आते हैं कि आपको आपका घुटना कितना रिस्की हो गया है? ऑपरेशन जल्दी से जल्दी करा लीजिए। तब सरला जी बोलती हैं कि मैं कल आ जाऊंगी। सरला जी घर आती हैं और बोलती हैं कि मैं कल ऑपरेशन कराने के लिए जा रही हूँ। तब बेटा बोलता है कि माँ, मेरे पास टाइम नहीं है, मेरे खेतों में बहुत सारे काम हैं, तुम अपना खुद देख लेना और तुम्हारे साथ तो दीदी तो है ना। बेटा एक भी बार माँ से पूछता नहीं है कि माँ ऑपरेशन कराने के लिए तो तुम तैयार हो चुकी हो, लेकिन पैसा कहाँ से आएगा, पैसा कौन देगा। बेटा काफ़ी मन ही मन खुश होता है कि चलो ठीक है, इसी बहाने माँ के घुटनों का ऑपरेशन भी हो जाएगा और मेरा जान भी बच जाएगा। वही बात है, सांप भी मर जाए लाठी भी ना टूटे और सारा पैसा मेरी बहन का लगेगा। इतना सोचकर बेटा और बहू दोनों मन ही मन खूब खुश हो रहे थे। सरला जी सुबह होता है और अपनी बेटी को लेकर शहर की तरफ मूव कर जाती हैं। सरस शहर में जब आती हैं तो उनकी बेटी उनका ऑपरेशन कराती हैं। तकरीबन पंद्रह से और एक महीना हॉस्पिटल सरला जी हैं, लेकिन चारों बेटे और बहू में से किसी ने भी एक भी बार सरला जी का हाल चाल नहीं लिया था कि तुम कैसी हो कैसी नहीं हो। और सरला जी को एक भी बार हॉस्पिटल देखने जो गांव में बेटा रहता था वो भी नहीं गया था कि मेरी माँ कैसी है। बहुत ज़्यादा होता था तो चारों के चारों मोबाइल से अपनी बहन से बात कर लेते थे। सरला जी का पैसा कम पड़ गया था। सरला जी ने अपनी बेटी की मदद ली थी। जो भी पैसा कम हुआ था बेटी ने उनके में पैसा लगाया था। इधर बेटा जब पेंशन लेने गया तो वहाँ का मैनेजर ने मना कर दिया कि जब तक सरला जी नहीं आएंगे तब तक पैसा नहीं निकालेंगे और जो इस महीने का पेंशन आया था सरला जी लेकर चली गई हैं। बेटे को पता चल गया कि सारा पेंशन माँ ने निकाल लिया था। बेटा और बहू दोनों काफ़ी गुस्से में थे क्योंकि माँ ने बताया नहीं था कि मैं पेंशन निकाल ली हूँ। बहू बेटे को बहू बेटे ने खरी खोटी माँ को सुनाने लगा। जो ही सरला जी घर पे आती हैं, बस गाड़ी से निकलती हैं और घर में घुसती हैं और कोई ये नहीं पूछता है कि माँ तुम्हारा ऑपरेशन कैसा हुआ कैसा नहीं हुआ। बहू और बेटे माँ की चालाकी और अपनी बहन की सलाह की इन दोनों ने मिलकर सारा पेंशन निकाल लिया है और हम लोगों को बताया भी नहीं है। और डॉक्टर ने उनको दी तो अपनी बेटी के साथ आ गई। घर आते ही सरला जी के ऊपर बेटा चिल्लाने लगता है। सरला जी से एक भी बार नहीं पूछता है कि माँ तुम्हारा ऑपरेशन कैसा हुआ और यह सारा पैसा कहाँ से आया। बेटा चिल्लाते हुए माँ से पूछता है कि माँ तुमने पे, पेंशन का सारा पैसा क्यों निकाल लिया था। सरला जी भी अपनी तीखी तेवर में बोलती हैं कि हाँ, क्यों नहीं निकालूं सारा पैसा, मेरे पति का था, कोई तुम्हारा पैसा नहीं था, कोई तुम्हारे कमाई का पैसा नहीं था और मेरे पति का पेंशन था और पति की कमाई पर पत्नी का अधिकार होता है। जैसे कि तुम्हारे कमाई पे तुम्हारी पत्नी का अधिकार है कि एक गिलास पानी भी लेने नहीं दे रही है। तुम्हारी माँ का तो रत्ती भर अधिकार नहीं है कि माँ कुछ भी इस घर में कर पाए, जो कि सारा प्रॉपर्टी मेरा ही है, तुम्हारा नहीं है कुछ खरीदा हुआ। मेरा उसी तरह मेरा भी पति के कमाई पे मेरा अधिकार है, तुम लोगों का नहीं। बेटे का मुंह बंद हो जाता है। बेटा बोलता है कि यह आपने अच्छा काम नहीं किया है, यह आपने बहुत गलत काम किया है और अपनी बहन को भी कोसने लगता है। तब सरला जी की बेटी बोलती है, भैया तुम्हें शर्म नहीं आती है, माँ का इतना बड़ा ऑपरेशन हुआ है, एक तो तुम में से किसी ने देखने नहीं गया और ऊपर से तुम लोग माँ पे आरोप लगा रहे हो। तुम लोगों ने ये नहीं सोचा कि माँ का ऑपरेशन का पैसा कहाँ से आएगा, इतना पैसा लगा है और ऑपरेशन का पैसा कहाँ से आएगा, माँ के ऊपर चिल्ला रहे हो, तुम्हें शर्म नहीं आ रही है। तब सरला जी की बहू बोलती है कि इतना ही ही माँ से प्रेम है तो तुम माँ के पास क्यों नहीं रहती या फिर माँ को अपने पास क्यों नहीं रख लेती हो, क्यों मेरे सर पे तांडव मचाई हो। इस पर बेटा गुस्से में बोलता है कि दोनों माँ बेटी मेरे घर से निकल जाओ। सरला जी भी गुस्से से तमतमा जाती हैं और गुस्से में आकर अपनी बेटी का सहारे खड़ा होकर खड़े हो जाती हैं और अपने बेटे को एक तमाचा जोड़ के खींच के लगाती हैं और बोलती हैं कि तेरा घर तेरा घर, ये तेरा घर नहीं है, जो मेरा घर मेरा घर बोल रहा है ना, ये तेरा घर नहीं है। कैसा तेरा घर है, यह तो मेरा घर है। अब मैं सारा ज़मीन और जायदाद और यह मेरा घर है, इसमें से एक फूटी कौड़ी मैं तुम चारों लोगों को नहीं दूंगी। तुम लोग मेरे घर से निकल जाओ और अपने भाइयों को बता देना यह लोग भी मेरे घर मत आएँ। मैं सारा ज़मीन जायदाद अनाथालय दान कर दूंगी और अपनी बेटी को दे दूंगी, लेकिन तुम लोगों को नहीं दूंगी। इतना सुनने के बाद तो बेटे और बहू के पाँव तले ज़मीन खिसक जाते हैं माँ के ऐसे तेवर देख के कि माँ में इतना हिम्मत आखिर आई कहाँ से। माँ तो बिल्कुल दब दबी सी रहती थी, लेकिन इतना हिम्मत कहाँ से आई। बेटे ने अपने भाई ने अपने तीनों भाइयों को फ़ोन कर देता है और तीनों भाई आ जाते हैं। और तीनों भाई आके अपना हिसाब किताब मांगने लगते हैं। तब सरला जी बोलती हैं, तुम चारों के चारों मेरे नालायक हो और मैं तुम लोगों को एक फूटी कौड़ी नहीं देने वाली हूँ और ये जो घर और ये जो ज़मीन और ये जो जायदाद है, सारा का सारा अपनी बेटी के नाम लिखने वाली हूँ। तुम लोग मेरे घर से निकल जाओ और जो बचेगा वो अनाथालय में दे दूँगी और जब मैं मर जाऊँगी उसके बाद जो बचेगा वो सब आपस में तुम लोग बांट देना, उसकी मैं ज़िम्मेदारी नहीं ली हूँ। लेकिन अभी जीते ज़िंदगी तुम लोगों को एक फूटी कौड़ी मैं देने वाली नहीं हूँ। इस समय तुम लोगों को मैं कुछ नहीं दूँगी और तुम लोग इस घर से निकल जाओ। सरला जी खरी खोटी सुनाते हुए अपने चारों बेटे को घर से निकालने लगती हैं, लेकिन जो बेटा अभी नौकरी नहीं करता था उस बेटे को सरला जी ने दया दिखाती हैं और थोड़े से ज़मीन और थोड़े से अपने खेत का टुकड़ा उस बेटे को दे देती हैं और जो जो अपना घर था उसमें से दो कमरा बेटे को दे देती हैं और बाकी सरला जी दीवार खड़ी कर देती हैं और बोलती हैं कि मैं तुम दोनों का मुंह कभी नहीं देखूंगी। इसमें सरला जी का, इतने सरला जी का कड़ा तेवर देखकर बेटे और बहू का तो मुंह देखने लायक हो जाता है। बेटे और बहू सरला जी को समझाने की बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन सरला जी मानने को तैयार नहीं थी, क्योंकि उन्होंने अपने बेटे और बहू का असली रूप, असली चेहरा देख लिया था कि मेरे बेटे बहू बुढ़ापे में मेरे साथ क्या करेंगे। सरला जी पैरों का ऑपरेशन धीरे धीरे सरला जी का ठीक होने लगा, अब कामयाब हो रहा था और सरला जी बहुत जल्दी से ठीक हो गई। सरला जी अपनी पेंशन, खेती बाड़ी को लेकर काफ़ी खुश थी और अपने लिए एक घर में नौकर रख ली थी खाना बनाने के लिए और जो भी काम था उसको करने के लिए, क्योंकि सरला जी के पास हर महीने का पेंशन का तीस हज़ार रुपये आता था। सरला जी अपना ज़िंदगी काफ़ी खुशी खुशी गुजारने लगी, अपनी बेटी के साथ काफ़ी खुश रहने लगी थी। तो दोस्तों, आप लोग बताइएगा यह स्टोरी कैसी लगी और आप लोग यह मुझे ज़रूर बताइएगा कि क्या सरला जी के साथ उनके बेटे और बहू ने जो किया ठीक किया। दोस्तों, जब एक माँ बेटे को जन्म देती है तो बहुत उससे उम्मीदें रहती है, लेकिन माँ कड़ी मेहनत करके अपने बेटे को अच्छी परवरिश करती है, अच्छे संस्कार देने की कोशिश करती है, उसको अच्छे स्कूल में दाखिला कराती है ताकि मेरा बेटा अपने पैर पे खड़े हो जाओ, खड़े हो जाए। जो हम लोगों ने दुख सहा सहा है, झेला है, वो मेरे बेटे और बहू को ना सहना पड़े और कोई भी उसके जीवन में दुख नहीं आए और नहीं आने देती है। लेकिन वही बेटा जब बड़ा होता है और नौकरी करने लगता है तो माँ बाप को कुछ नहीं समझता है, पैरों की जूती समझने लगता है। तो क्या आप लोगों की राय है, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching, आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए। और आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है डियर कि चैनल को भी सब्सक्राइब करें। और आपकी भी कोई भी क्वेरी होगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा, उस पर स्टोरी ज़रूर मिलेगी। मिलते हैं।